दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं GK के मोस्ट इम्पोर्टेंट MCQs जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा और ये वीडियो रात में नौ बजे आती है दोस्तों only top study YouTube channel पर, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और रेगुलर वीडियो देखने के लिए टाइम को भी नोट कर लीजिए रात में नौ बजे। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हमारे सोलर सिस्टम का सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है? अगर आपको आंसर पता है कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। सही आंसर रहेगा मेरे प्यारे दोस्तों यूरेनस हमारे सोलर सिस्टम का सबसे ठंडा ग्रह है। राइट आंसर डी हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, गोगो तथा सीपीओ का संबंध किस संघ से है? दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मोलास्का, यानी कि दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है, उस एकमात्र पक्षी का नाम बताइए जो पीछे की ओर उड़ सकता है। उस एकमात्र पक्षी का नाम बताइए दोस्तों जो पीछे की ओर उड़ सकता है। तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा हमिंग बर्ड, यानी कि तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, कीबोर्ड पर केवल एक पंक्ति के अक्षरों का उपयोग करके लिखा जा सकने वाला सबसे लंबा शब्द क्या है? क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर रहेगा टाइपराइटर, यानी कि फोर क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा दोस्तों। पांचवा क्वेश्चन है, भारत में प्रथम कपास मिल यानी कि सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना किस शहर में की गई? दोस्तों पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा कोलकाता में। ठीक है, पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी मास्टर PDF ले सकते हैं। एक सौ सत्तर रुपये की PDF है जिसमें सारे सब्जेक्ट मिलेंगे पूरी लाइफ टाइम के लिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मास्टर PDF का लिंक है, बारकोड मिल जाएगा इस नंबर पे। वैसे बारकोड यहाँ पर भी दिया गया है। इस बारकोड पर पेमेंट करने के बाद में स्क्रीनशॉट इस नंबर पर भेजना जरूरी होता है। छठा क्वेश्चन है, विदेशी व्यापार का भुगतान संबंधित है। विदेशी व्यापार का भुगतान संबंधित है भुगतान संतुलन से, यानी कि छठे क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है।
क्वेश्चन नंबर सात है, निम्नलिखित में से कौन आ, सदन का सदस्य हुए बिना उसके अध्यक्ष के रूप में कार्य कर सकता है? निम्नलिखित में से कौन सदन का सदस्य हुए बिना उसके अध्यक्ष के रूप में कार्य कर सकता है? तो सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? सही आंसर रहेगा दोस्तों भारत का उपराष्ट्रपति, यानी कि सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी रहेगा। ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर आठ है, विश्व का सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है? क्वेश्चन नंबर आठ का सही आंसर रहेगा शुतुरमुर्ग, यानी कि आठवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, जल एक उत्कृष्ट विलायक है क्योंकि इसके अणु अत्यधिक ध्रुवीय है, यानी कि नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस है, विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला कौन सी है? विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला कौन सी है? दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा एंडीज, यानी कि दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा दोस्तों, यह आपको याद रखना है। ग्यारहवा क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय फल है। भारत का राष्ट्रीय फल है। ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आम, यानी कि डी आपका सही उत्तर रहेगा। बारहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने सिकंदर सानी यानी कि द्वितीय सिकंदर की उपाधि धारण की? बारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा अलाउद्दीन खिलजी, यानी कि बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, अच्छा ये तो हो गया आपका। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? सही आंसर रहेगा दोस्तों हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? उदयपुर में। फोर्टीन क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए। पंद्रहवा क्वेश्चन है, ग्लेना का रासायनिक नाम क्या है? ग्लेना का रासायनिक नाम क्या है? लेड सल्फाइड, यानी कि राइट आंसर दोस्तों सी रहेगा पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर।
सोलहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक सदिश राशि नहीं है? निम्नलिखित में से कौन एक सदिश राशि नहीं है? सही आंसर रहेगा द्रव्यमान, यानी कि सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। सत्रहवां क्वेश्चन है, पाकिस्तान की राष्ट्रीय फल क्या होती है? पाकिस्तान का राष्ट्रीय फल क्या है दोस्तों? आम राइट आंसर रहेगा, यानी कि D is the right answer. दुनिया की सबसे ऊंची इमारत कौन सी है? दुनिया की सबसे ऊंची इमारत कौन सी है? बुर्ज खलीफा, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा। ऐसा कौन सा फल है जो एक दिन में ही पक जाता है? ऐसा कौन सा फल है जो एक दिन में ही पक जाता है? टमाटर। उन्नीसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा टमाटर, यानी कि बी राइट आंसर। बीसवां क्वेश्चन है, एशिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? एशिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा गोबी, यानी कि सी करेक्ट आंसर रहेगा। इक्कीसवें का क्वेश्चन है, भारत की तटरेखा की लंबाई कितनी है? भारत की तटरेखा की लंबाई कितनी है? सही आंसर रहेगा इकसठ सौ किलोमीटर, यानी कि इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। बाईसवां क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा घंटाघर कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा घंटाघर कौन सा है? The great bell of Moscow, यानी कि बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी रहेगा। बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी रहेगा दोस्तों, ये आपको याद रखना है। तेईसवां क्वेश्चन है, किसे भारत का पहला आधुनिक व्यक्ति माना जाता है? किसे भारत का पहला आधुनिक व्यक्ति माना जाता है? तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा राजा राम मोहन राय, यानी कि तेईसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर सी हो जाएगा। चौबीसवां क्वेश्चन है, हिस्ट्री ऑफ एनिमल्स पुस्तक के लेखक कौन है? हिस्ट्री ऑफ एनिमल्स पुस्तक के लेखक कौन है? चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अरस्तु, यानी कि A is the right answer.
विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सी है? विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सी है? लेक सुपीरियर, यानी कि पच्चीसवें का राइट आंसर ए रहेगा। पृथ्वी पर, पर कुल कितने महाद्वीप हैं? सही आंसर रहेगा दोस्तों, पृथ्वी पर कुल कितने महाद्वीप हैं? तो राइट आंसर रहेगा सात। छब्बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। अब सबसे पहले तो आप ये बताएंगे कि छब्बीस में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं। विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला कौन सी है? ये आप लोगों के लिए एक टेस्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। और प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक Only Top Study app नहीं Download किया है, इस ऐप को फटाफट Download कर लीजिए। इस पर आपको मिलेगी टेस्ट सीरीज, वो भी सभी परीक्षाओं के लिए और सबसे कम प्राइस में। एक बार विजिट करके देख लेना। मास्टर PDF नहीं ली है तो वन सेवेंटी रुपीज़ की मास्टर PDF है, इसमें सारे सब्जेक्ट हैं, पूरी लाइफ टाइम के लिए PDF आपके पास रहेगी। और ये, अ, बारकोड है दोस्तों, इस नंबर पर भी बारकोड मिलेगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है अवेलेबल PDF के लिए, जिस पर क्लिक करना है, पेमेंट करना है, डायरेक्टली PDF मिल जाएगी। सेशन पसंद आया तो लाइक शेयर कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।